क्या आप पता है कि धर्ती के गुर्त्वा कर्षण यानि कि ग्रैविटेशनल फोर्स के कारण परवतों का 15,000 मीटर से उचा होना पॉसिबल ही नहीं है क्यों 15,000 मीटर से उपर वो होंगे तो स्पेस और अर्थी ग्रैविटी के चलते वो खुदी क्रश हो जाएंगे इसलिए वो पॉसिबल ही नहीं है 15,000 मीटर से उचे है क्या आपको बता है कि आप कभी भी अपने सपने में कोई अंजान म्यक्ति को देख नहीं सकते क्योंकि आपका माइन खुद से कोई यूमन पेस क्रियेट नहीं कर सकता आपने वो ही म्यक्ति को सपनों में देखा होगा जिनने आपने कभी ना कभी एक बार जरूर देखा होगा लाइफ में क्या आपको पता है कि आइस लैंड में पालतुकुटा यानि कि पैट डॉग रखना खानून के खिलाफ है वहां की सरकार ने मना किया है पालतुकुटा रखने से क्या आपको पता है कि एपल जो कि इत्ति छाई और जानी मानी कंपनी है उसके पाउंडर स्टीव जॉब्स की काड़ पर कभी भी नंबर प्लेट नहीं लगिया हमारा दिल में 72 टू 80 बार धड़कता है लहीं कि आपको पता है कि छिपकली का दिल एक मिनिट में हजार लेप धड़कता होगा और जब तक मैंने आपको यह ऐ पैक्ट बताय अवे चीप्ता है तब तक उसका दिल 200-300 और Commander कि आपको पता है कि एक इंसान हर दिन में दस बार हसता है कि आपको पता है कि टाइप राइटर ही इंग्लिश का सबसे बड़ा ऐसा वर्ड है जो कि कीबोर्ड पर एक ही लाइन से टाइप किया जा सकता है कि आपको पता है कि अम शर्ट की बात करें तो पुरुशों की शर्ट के बटन राइज साइड होते और अम वुमेंज की बात करें तो उनके शर्ट के बटन लेप साइड होते क्या आपको पता है कि महिलाए अर रोज एवरेज 20,000 शब्द बोलती है जब पुरुषों से 1-2,000 नहीं बलकि 13,000 शब्द जादा है अब समझे पुरुषों 7,000 शब्द ही बोलते है एक दिन में क्या आपको पता है कि इतिहास का सबसे छोटा युद्ध 1896 में इंग्लैंड और जैंजी बार के बीच हुआ था जिसमें जैंजी बार ने 38 मिनिट बाद ही सरेंडर कर दिया था इंग्लैंड को क्या आपको पता है कि मर्कुरी प्लैनेट पर एक दिन हमारे दो साल जित्ता लंबा होता है क्या आपको पता है कि एक सामान मनुष्य अपने पूरे जीवन काल में लगभग दो लाख किलोमेटर जित्ता चलता है क्या आपको पता है कि टाइटानिक जहास को बनाने के लिए समय 35 करोड एंड 70 लैक जित्ते रूपीस लगे थे जबकि टाइटानिक फिल्म को बनाने के लिए 1000 करोड के जित्ता लगभग रूपीस लगे थे और अब तो आप सोची सकते हैं कि टाइटानिक असली टाइटानिक को बनाने में इस से पयसा लग गया क्या पता है कि थंडे पानी के मुकाबले गरम पानी ज्यादा जल्दी से आइस में सब्सक्राइब होता है जिसे हम एमबा एफेक्ट कहते हैं इसमें से दोनों पानी में हीट का ही सब कमाल होता है आइस क्रियेट का नोगे में क्या आपको बता है कि हर सेकेंड में आर्थ पे सौ जगे पे अलग अलग जगे पे बिदली गिरती है हर सेकेंड पे सौ अलग अलग जगे पे